तो दोस्तों, अगर आप सोच रहे हो कि 15000 के अंदर आपको एक बहुत ही बढ़िया अच्छा स्मार्टफोन लेना है और आप कॉन्फ्यूज हो कि भाई अभी के टाइम में इतना सारा स्मार्टफोन हो चुका है, पर हम कौन सा ले, कौन सा स्मार्टफोन 15000 रेंज के अंदर सबसे ज़्यादा बढ़िया होगा परचेस करने के लिए। तो दोस्तों, आपका भाई है ना, आज की इस वीडियो को लास्ट तक देखो, आपके मन में सारे जो कॉन्फ्यूज़न है वो सारे यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, क्योंकि आज का वीडियो होने वाला है top five budget smartphone under fifteen के, यानी पंद्रह हज़ार के अंदर सबसे ज़्यादा अच्छा टॉप फाइव स्मार्टफोन कौन सा है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज का वीडियो आप लोगों के लिए। पर भाई उससे पहले चैनल पे नए आए हो और ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हो फ्यूचर पे, तो भाई जल्दी से एक लाल कलर का बटन आपको दिख रहा है, उसको प्रेस करके सब्सक्राइब कर लो। उसके साथ साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी आप जरूर से ऑल पर सिलेक्ट कर लेना, क्योंकि यार पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, दस हज़ार के अंदर बेस्ट स्मार्टफोन कौन सा है उसके रिगार्डिंग वीडियो फ्यूचर पे भी हमारे चैनल पे बहुत सारे आएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है पंद्रह हज़ार के अंदर, वो है दोस्तों Xiaomi का Redmi Note 10S। जी हाँ, Redmi Note 10S दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया गेमिंग स्मार्टफोन है पंद्रह हज़ार बजट के अंदर। तो दोस्तों इस फ़ोन की प्रोसेसर की बात करें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक स्मार्टफोन के लिए, वो है दोस्तों MediaTek Helio G ninety five. MediaTek Helio G ninety five जो कि एक ट्वेल्व नैनोमीटर वाला प्रोसेसर है, ये प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है Redmi Note 10S device पे। तो अगर आप गेम खेलते हो PUBG, Call of Duty, Free Fire, कोई भी गेम आप खेलते हो तो Redmi Note 10S आपको परचेस करना चाहिए। ये काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा स्मार्टफोन हो जाता है पंद्रह हज़ार के अंदर। उसके साथ साथ दोस्तों डिस्प्ले की बात करें तो इस फ़ोन में आपको 6.43 इंच का एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस आपका काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। आप गेम खेलोगे तो उसका भी व्यू एंगल्स सब कुछ यहाँ पर अच्छा खासा आपको देखने को मिलेंगे Redmi Note 10S device पे, क्योंकि यार सुपर एमोलेड डिस्प्ले है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा खासा आपको एक्सपीरियंस मिलेगा वीडियो देखने में एंड गेम खेलने में। उसके बाद दोस्तों बैटरी की अगर बात करें तो यहाँ पर पाँच हज़ार एम एच का आपको बैटरी देखने को मिलता है Redmi Note 10S device पे। उसके साथ साथ यहाँ पर 33 वाट का आपको फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है, 33 वाट का आपको फास्ट चार्जर देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर एक घंटा 10 मिनट एंड 15 मिनट के अंदर आपके Redmi Note 10S device को फुल्ली यहाँ पर 0 टू 100% चार्ज कर देगा। तो दोस्तों उसके बाद हम Redmi Note 10S device की कैमरा की बात करें तो आपको क्वाड कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलता है, जिसका प्राइमरी सेंसर है दोस्तों 64 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड सेंसर देखने को मिलता है। उसके बाद दो दो मेगापिक्सल का आपको माइक्रो एंड यहाँ पर और भी एक सेंसर देखने को मिलता है जो कोई काम का नहीं है। तो कैमरा सेटअप भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिल जाता है Redmi Note 10S device पे पंद्रह हज़ार बजट के अंदर। उसके बाद दोस्तों सेल्फी कैमरा की बात करें तो तेरह मेगा तेरह मेगापिक्सल का आपको एक सेंटर पंच होल डिस्प्ले के साथ सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। अब दोस्तों बात करें इस डिवाइस की प्राइस की तो six G B sixty four G B वाला वेरिएंट अभी आपको चौदह हज़ार की प्राइस में देखने को मिलेगा अमेज़न या फ्लिपकार्ट पे, कहीं पर भी जाके आप देख सकते हो। पर यहाँ पर मैंने देखा है अमेज़न पे चौदह हज़ार पे six G B sixty four G B अभी मिल रहा है। तो अगर आप एक गेमिंग अच्छा डिस्प्ले वाला, अच्छा साउंड क्वालिटी वाला एक स्मार्टफोन चाहते हो जिस पे आप गेम खेलना चाहते हो, अच्छा फोटोज़ खींचना चाहते हो, तो आप इस Redmi Note 10S device की तरफ जा सकते हो। इस डिवाइस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप अमेज़न से कैश ऑन डिलीवरी के अंदर इसको परचेस कर सकते हो। और दोस्तों उसके बाद तो दूसरा स्मार्टफोन है पंद्रह हज़ार के अंदर बेस्ट स्मार्टफोन, वो भी है दोस्तों Xiaomi का Redmi Note 10। दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन है पंद्रह हज़ार बजट के अंदर, पर दोस्तों इसका जो प्राइस है वो Xiaomi ने इंक्रीज कर दिया है। पहले ये बारह हज़ार पे four G B and sixty four G B वाला मिलता था, पर अभी Xiaomi ने इसका प्राइस इंक्रीज कर दिया है। तो दोस्तों इस डिवाइस पे आपको स्नैपड्रैगन का 678 वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर है। मिड रेंज के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर है। उसके साथ साथ डिस्प्ले की बात करें तो 6.43 इंच का आपको एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है Redmi Note 10 डिवाइस पे। तो अगर आप एक अच्छा डिस्प्ले वाला एक फ़ोन चाहते हो तो आप Redmi Note 10 को भी परचेस कर सकते हो। उसके साथ साथ दोस्तों इस डिवाइस की कैमरा की बात करें तो यहाँ पर 48 मेगापिक्सल का एक मेन सेंसर, 8 मेगापिक्सल का आपको एक अल्ट्रा वाइड मिल जाता है और 2 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो एंड टेलीफोटो लेंस देखने को मिल जाता है। तो कैमरा के मामले में भी Redmi Note 10 डिवाइस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि इसका जो मेन सेंसर है 48 मेगापिक्सल वो यहाँ पर सोनी का सेंसर के साथ आता है, तो आपको फोटोज़ काफ़ी अच्छे सारे देखने को मिलेंगे। पर दोस्तों इस पर आपको 120 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट देखने को नहीं मिलता है, आपको 60 हर्ट्ज का नॉर्मल रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है Redmi Note 10 डिवाइस पे। उसके साथ साथ दोस्तों और भी कोई फीचर्स की बात करें, उसके बाद दोस्तों Redmi Note 10 डिवाइस की सेल्फी कैमरे की बात करें तो आपको एक 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है Redmi Note 10 डिवाइस पे। उसके बाद दोस्तों बैटरी की बात करें तो आपको 5000 mAh का बैटरी देखने को मिलता है यहाँ पर Redmi Note 10 डिवाइस पे, जो कि एक दिन डेढ़ दिन आपका चला जाएगा। और चार्जिंग सपोर्ट की बात करें तो 33 वाट का आपको चार्जर देखने को मिलता है, जो एक घंटा एक घंटा पंद्रह मिनट के अंदर आपके Redmi Note 10 डिवाइस को फुल्ली चार्ज कर देगा। उसके साथ साथ आपको एक्स्ट्रा कुछ अच्छे खासे चीज़ मिल जाता है इस डिवाइस के अंदर, जैसे कि आपको डुअल स्टेरियो स्पीकर मिलता है, तो आप मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिलेगा, क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले होने के साथ साथ आपको डुअल स्पीकर्स मिल रहे हैं, इसलिए इसका जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। उसके साथ साथ आपको 3.5 mm ऑडियो जैक भी देखने को मिल जाता है इस Redmi Note 10 डिवाइस पे। और दोस्तों उसके साथ साथ आपको साइड माउंटेन फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाता है इस Redmi Note 10 डिवाइस पे। तो Xiaomi ने फिलहाल के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट नहीं दिया है Redmi Note 10 डिवाइस पे, ताकि प्राइस को कम कर सके। पर दोस्तों अभी इसका जो प्राइस है उसके रिगार्डिंग हम बात करते हैं तो चार जी बी चौंसठ जी बी वाला वेरिएंट अभी आपको अमेज़न पे चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में, यानी चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो लिंक मैं यहाँ पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हो।
उसके बाद दोस्तों जो तीसरा नंबर डिवाइस है हमारा यहाँ पर पंद्रह हज़ार बजट के अंदर, वो है दोस्तों Realme की तरफ से Realme 8i device. ये भी एक दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया गेमिंग स्मार्टफोन हो जाता है पंद्रह हज़ार के अंदर, क्योंकि दोस्तों इस पे जो आपको प्रोसेसर मिलता है वो है मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी सिक्स, जो कि आपको पता ही होगा एक काफ़ी ज़्यादा गेमिंग परफॉर्मेंस देगा आपके Redmi Realme 8i device को। उसके साथ साथ दोस्तों इस डिवाइस पे जो सबसे ज़्यादा अच्छा चीज़ है, Realme 8i device पे आपको 120 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात हो जाता है दोस्तों। उसके साथ दोस्तों आपको एक 6.6 इंच का आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलता है Realme 8i device पे। तो इस पे आपको अभी सुपर एमुलेट देखने को नहीं मिलता है, 6.6 इंच का एक आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलता है। उसके साथ साथ दोस्तों बैटरी की बात करें तो 5000 थाउजेंड का आपको एक बैटरी देखने को मिल जाता है, जो फास्ट चार्जिंग है दोस्तों 18 वाट का दिया है। तो यहाँ पर Realme अगर 33 वाट का चार्जर दे देता तो बढ़िया होता, पर अभी आपको यहाँ पर 5000 बैटरी मिलता है, उसके साथ साथ 18 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है आपके Realme 8i device पे। उसके साथ साथ दोस्तों बैक की बात करें तो आपको प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक का बैक देखने को मिलता है, कोई भी ग्लास का सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलता है इस Realme 8i device पे। तो अगर आप गेम खेलना चाहते हो तो एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन हो जाता है Realme 8i आप लोगों के लिए। यहाँ पर गेमिंग परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा देगा क्योंकि मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी सिक्स इसका प्रोसेसर है। उसके बाद दोस्तों Realme 8i device की कैमरा की बात करें तो 50 मेगापिक्सल का आपको मेन सेंसर देखने को मिलता है। उसके बाद दोस्तों दो दो मेगापिक्सल के दो फालतू के सेंसर देखने को मिलता है। तो फोटो क्वालिटी भी थोड़ा सा अच्छा आपको मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपको कैमरा वाला फ़ोन ये नहीं है, तो आपको मीडियम क्वालिटी का आपको फोटोज़ देखने को मिल जाएगा Realme 8i device पे। तो आप अगर गेम खेलना चाहते हो और थोड़े बहुत फोटोज़ खींचना चाहते हो तो आप Realme 8i device की तरफ जा सकते हो। ये भी एक काफ़ी ज़्यादा बजट स्मार्टफोन है पंद्रह हज़ार के अंदर। उसके बाद दोस्तों सेल्फी कैमरा की बात करें तो यहाँ पर Realme ने 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा दिया है Realme 8i device पे, जो कि दोस्तों एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात हो जाता है। उसके बाद दोस्तों इस डिवाइस की प्राइस की बात करें, Realme 8i का जो चार जी बी चौंसठ जी बी वाला वेरिएंट है वो आपको तेरह हज़ार पाँच सौ छः सौ के अंदर मिल जाएगा, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात है। अगर आप six G B one twenty G B लेना चाहोगे तो वो पंद्रह हज़ार के ऊपर चला जाएगा, इसलिए मैंने चार जी बी चौंसठ जी बी का बात आपको बताया, ठीक है ना। तो आप अमेज़न पे देख लेना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कितना रुपया का आ रहा है। तेरह हज़ार छः सौ सात सौ के अंदर आपको ये डिवाइस देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप चाहते हो तो Realme 8i को भी परचेस कर सकते हो, ये भी एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन है पंद्रह हज़ार बजट के अंदर। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट स्मार्टफोन है पंद्रह हज़ार के अंदर, जो वो स्मार्टफोन को Realme ने रिसेंटली यहाँ पर लॉन्च किया है इंडिया पे, जो है दोस्तों Realme 9i। जी हाँ दोस्तों, Realme 9i भी एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन है पंद्रह हज़ार के अंदर। इस पर आपको दोस्तों स्नैपड्रैगन की तरफ से जो 680 जो नया प्रोसेसर है 680 वाला आपको एक नया प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। उसके साथ साथ दोस्तों कैमरा की बात करें तो 50 प्लस दो प्लस दो वहीं आपको कैमरा देखने को मिलता है आपके Realme 9i device पे। उसके साथ साथ 16 मेगापिक्सल का आपको एक सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है Realme 9i device पे। पर दोस्तों यहाँ पर Realme ने चार्जिंग को इंक्रीज कर दिया है, 5000 बैटरी आपको मिलता है। उसके साथ साथ 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है आपके Realme 9i device पे। तो दोस्तों Realme 9i जो डिवाइस है 15,000 के अंदर एक मीडियम अच्छा स्मार्टफोन है, बहुत ही अच्छा नहीं कहूँगा Realme 9i, फिर भी एक अच्छा स्मार्टफोन है 15,000 के अंदर। जो आप चाहते हो, अगर आप नया स्मार्टफोन चाहते हो तो आप परचेस कर सकते हो, क्योंकि ये नया वाला स्मार्टफोन है, आपको बहुत सारे सॉफ्टवेयर अपडेट्स, एंड्रॉयड 12 भी बहुत जल्दी मिलेगा। तो अगर आप अपडेट्स के लिए एक डिवाइस परचेस करना चाहते हो कि आपको बहुत सारे अपडेट्स मिले तो आप Realme 9i की तरफ जा सकते हो। उसके बाद दोस्तों हमारे लिस्ट पे जो सबसे लास्ट स्मार्टफोन है, पर दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा ओल्ड स्मार्टफोन है, पर काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है पंद्रह हज़ार के अंदर, वो है दोस्तों Xiaomi की तरफ से पोको का पोको M2 Pro। जी हाँ दोस्तों, पोको M2 Pro एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन है पंद्रह हज़ार बजट के अंदर। तो दोस्तों इस पे आपको प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन का 720G, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा स्टेबल परफॉर्मेंस देने वाला प्रोसेसर है। तो अगर आप गेम खेलना चाहते हो तो इस प्रोसेसर पे आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी लैग, कोई भी शटर वगैरह कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद दोस्तों कैमरे की बात करें तो पोको M2 पे आप, आपको एक बहुत ही बढ़िया कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों 48 मेगापिक्सल का मेन सेंसर मिलता है, 8 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड सेंसर मिलता है, 5 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर मिलता है, उसके साथ साथ एक 2 मेगापिक्सल का फालतू का सेंसर मिलता है। तो कैमरा भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा पोको M2 Pro device पे। तो अगर आप एक फोटो शूट करना चाहते हो तो आप इस डिवाइस को परचेस कर सकते हो। उसके साथ साथ दोस्तों सेल्फी कैमरे की बात करें तो 16 मेगापिक्सल का आपको एक सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है पोको M2 Pro device पे, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आपको सेल्फीज लेके देगा। उसके बाद दोस्तों पोको M2 Pro device का अगर हम लोग बैटरी की बात करें तो 5000 mAh का आपको एक बैटरी देखने को मिल जाता है, जो है दोस्तों 33 वाट का आपको फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है। तो आपका डिवाइस को एक घंटा एक घंटा पंद्रह मिनट के अंदर चार्ज कर देगा। तो चार्जिंग के मामले में, बैटरी के मामले में भी पोको M2 Pro एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन है दोस्तों। उसके साथ साथ डिस्प्ले की बात करें जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 6.67 इंच का आपको एक IPS LCD display देखने को मिल जाता है पोको M2 Pro device पे, जो कि यार काफ़ी सही बात है। अगर एमुलेट तो नहीं होगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ओल्ड स्मार्टफोन है, तो आप चाहते हो कि अगर आप चाहते हो तो पोको M2 Pro को आप परचेस कर सकते हो, क्योंकि four G B sixty four G वाला वेरिएंट आपको यहाँ पर चौदह हज़ार के अंदर अमेजोन पे या फिर फ्लिपकार्ट पे देखने को मिल जाएगा। तो आप चाहते हो तो यहाँ पर फ्लिपकार्ट पे परचेस कर सकते हो। इसका प्राइस अभी फ्लिपकार्ट पे चौदह हज़ार है, four G B sixty four G B वाला। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे टॉप फाइव बेस्ट स्मार्टफोन कौन सा है पंद्रह हज़ार बजट के अंदर। तो वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिलते रहेंगे। तो फिलहाल दोस्तों आज का वीडियो बस इतना ही।